कि आपके साथ शेयर कर रही हूं एक ऐसा हो मेड फेशल जिसके सारे इंग्रीजिन्स आपके घर पर मिल जाएंगे और यह फेशल आपको पालर के महंगे से महंगे फेशल से भी ज्यादा अच्छे रिजर्ट देगा सभी स्किन टाइप्स को सूट करेगा साथ ही साथ जिनको पिग्मेंटेशन है दाग धबे हैं स्किन पर या फिर पोर्स बहुत ही बड़े-बड़े होते जा रहे हैं टानिंग हो गई है उसको भी दूर करेगा तो आल-इन-वाल फेशल है साथ ही साथ बहुत ज्यादा स्टेप्स नहीं है इसमें वन स्टेप फेश जब भी इसको करते हैं आपकी स्किन डल से डल क्यों ना हो एकदम से गलो देता है एकदम से ब्राइट करते आपकी स्किन को साथ ही साथ था थाइम थोड़ा लगता इस फेशेल को करने में हादली 10-15 ताइम लगता है मैं से पन्दा मिनुद का चाईम मैं अभी अब ही यह हो गई है ना आपकी skin तो उसको भी एकदम से instantly bright कर देता है तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते है नेकिन उससे पहरे चोटी से request है अगर ये topic पसंद आ रहा है मेरे videos आपको पसंद आते है तो मेरे inspiration के लिए मेरे motivation के लिए एक like तो बनता ही है तो जल्दी से नीचे thumbs up का बटन दबा दीजे और इस वीडियो को आप शेयर भी कीजेगा अपने friends family and relatives के साथ तो चलिए start करते हैं ये facial वीडियो वेल जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि ये one step facial है तो एक ही step में cleansing scrubbing massage और pack का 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 होने वाला है तो आपको क्या करना है एक कटोड़ी लेनी है उसमें आपको एक चमच आटा डाल देना है गेहूं का आटा जो नॉर्मली आप यूज करते हो रोटी बनाने के लिए वही एक चमच आपको डालना है आटे में बहुत सारे vitamins और minerals होते हैं साथी साथ good carbs होते हैं और यह आपके pores को श्रिंक करने में बहुत अच्छा होता है अगर आपकी skin पर जूरियां बढ़ती जा रहे हैं तो इसके बाद आपको एड़ कर रहा है तकरीबन आदा चमच कोफी पाउडर कोई भी कॉफी किसी भी ब्रैंड की आप ले सकते हो आदा चमच कोफी पाउडर एड़ करेंगे कॉफी एक नाच्रुल स्क्रब का काम करती है साथ ही साथ यह स्किन की डलनेस को दूर करके इंस्ट की शहद में मल्टी विटामिन्स होते हैं बहुत सारे अंटी ऑक्सिद्स होते हैं जो स्किन को डीपली हाइडरेट करता है साथ ही साथ अगर आपकी स्किन गल्मी की वज़े से टैनिंग की वज़े से जुलस गई है तो उसको भी एक नई जिन्दगी देता है नई लाइफ सेल रिजुविनेशन में हेल्प करता है हनी साथ ही साथ यह आपकी स्किन को जवान बनाने में भी हल्प करता है तो एक चमच के करीब हनी आड कर देंगे इसके बाद आपको आपको आड करना है तक करीबन आधा चमच अलोवेरा जल आप मार्किट वाला भी ले सकते हो घर प्लांट से निकाल के डिरेक्टि भी यूज ने देना है यह आपकी स्किन को रिजुविनेट करता है और और स्किन सेल्स को रिपियो करने का काम करता है तो आधा चमच अलोवेरा जल हम इसमें एड कर देंगे और my last ingredient is milk रॉ मिल्क यानिकी कच्चा दूद आपको लेना है क तो आप फ्रिज में रखा हुआ ठंडा दूद लीजेगा तो दूद इसे साब से डालना है कि ठिक पेस्ट बन जाए तो पहले थोड़ा सा ही रालेंगे इन सब चीजों को आप मिक्स कर लीजे अच्छे से मिक्स करना है तक रीबन एक मिनिट लगाईएगा मिक्स करने में क्य या इस फेशिल ट्रीटमेंट की आएगी एकदम गाड़ा होना चाहिए पतला होगा तो आपके फेस से गिरेगा आप मसाज नी कर पाओगे इसलिए इसको थोड़ा गाड़ा रखना है यह देखे यह हमारा फेशिल ट्रीटमेंट रेदी है इसे पांच मिनिट के लिए आप तरफ भी इस फेशिल मास्क को लगाएगा बिकुज यह अपके अंडर आई डार्क सर्कल्स को भी दूर करता है और अगर आखों के आसपास फाइन लाइन दाने लगी है तो उसको भी रिमूफ करने का काम करता है तो पूरे फेस पर अपलाय कर लीजे यहां पे आप वीडि पांच मिनत के बाद आपने मसाज करनी शुरू करनी है मसाज सर्कलर मोशन से स्टार्ट कीजे और अपने नोस पर अपने लिप्स के अराउंड टीक्स पर आँखों के जारू तरफ अच्छे से मसाज कीजे यह फोरेड पर मसाज कीजे और प्रेशर पॉइंट्स जो मैं परिंज या फिर मसाज तार के स्टेप्स में आपको अकसर बताती हूं वह सारे अपनी करने तक क्रीवन 5 मिनिट के लिए मसाज करनी है पांच मिनिट मसाज करने के बाद इसे आपने फिर से पांच मिनिट के लिए अपने फेस पर लगा हुआ छोड़ देना है ठीक है करने के बाद आपको एसा लगेगा जैसे आपकी स्किन बहुत इन से गंदी थी और वह एकदम से धुल गई है और एक अलग सा ग्लो आपकी स्किन पर आपको दिखेगा एंड हफते में एक पार इस फेशल को करेंगे तो आपके पोस श्रिंक होने चुरू हो जाएंगे आप इस लोगडाउन में ट््राइय कर सकते हैं और पार्लर के महंगी से महंगे फेशल से भी अच्छह रजल रचल पा सकते हैं कि अikदम से निखार आं गया है एकदम से गलो आ गया है तो देखा आपने कितने सिंपल से इंग्रीडियन किये और उनहीं की एंप से आप अपने में चाचान लगा सकते हो तो यह था मेरा आज का वीडियो जल्दी से ये फेशल अपने खर में कीजिए और इसके रिजर्ट कैसे मिले मुझे ज़रूर कमेंट करके बताईएगा हिट लाइक पटन एंड इस वीडियो को शेर कीजिए अपने फ्रेंज फैमिल एंड खर रेलेट टूना थी ज़र खक्रम करा में भीडियो को शॉट तो कीज़ शखवें बताईएगा हिए एंड रु battery लेके लाओा समस्मा कि भूऴगा सलिएगाएगाइगा हिए COPगा में रेलेटिो लेएगशाण राबसा रिख सकताशन उसली के शहन्मा कीजिए हिए ज ब